इस वीडियो में हम जानेंगे कि डॉक्टर द्वारा जो पर्ची लिखी जाती है, Prescription लिखी जाती है, उसमें कुछ कॉमन टर्म के बारे में बात करेंगे कि जो डॉक्टर द्वारा दवाई की पर्ची में कुछ कॉमन टर्म लिखे जाते हैं जो कि हर एक जो है मेडिकल प्रैक्टिशनर या फिर मेडिकल जो कोर्स कर रहे हैं या फिर वैसे स्टूडेंट जो कि मेडिकल की तैयारी कर रहे हैं उनको पता होनी चाहिए। तो दवाई के पर्ची में लिखे जाने वाले कुछ कॉमन टर्म की बात करेंगे। तो दवाई की पर्ची में जो है आपका बीपी लिखा हुआ आएगा, उसका मतलब होता है ब्लड प्रेशर। बीएसएफ का मतलब होता है ब्लड शुगर फास्टिंग। यूएसजी का मतलब होता है अल्ट्रासाउंड या फिर सोनोग्राफी। अल्ट्रासाउंड का ही जो है सोनोग्राफी। सीएसआर चेस्ट एक्सरे होता है। टी का मतलब होता है टेम्परेचर, पीआर का मतलब होता है पल्स रेट और आरआर का मतलब जो होता है वो होता है रिस्पिरेशन। एच आर का मतलब होता है हार्ट रेट। बीआईडी डोजेस की बात करूँ तो बीआईडी और बीडी लिखे रहते हैं, तो बीडी या फिर बीआईडी का मतलब होता है टू टाइम्स आपको एक दिन में लेने हैं। टीआईडी या फिर टीडीएस की बात करें तो थ्री टाइम्स जो है एक दिन में आपको लेने हैं। ओडी की बात करें तो एक दिन में आपको एक एक टैबलेट या फिर एक टाइम आपको जो है वो, वो लेनी है। क्यूआईडी की बात करें तो क्यूआईडी का मतलब होता है कि आपको दिन में चार टाइम जो दवा देंगे या फिर कोई भी डोजेस देंगे तो वो आपको लेनी है। एसओएस का मतलब होता है इफ़ नीडेड, मीन्स कि जब आपको ज़रूरत हो। आप देखिएगा कि कभी भी जो है दर्द की मेडिसिन डॉक्टर द्वारा प्रोवाइड की जाती है तो उसमें एसओएस लिखा जाता है कि जब आपको ज़रूरत हो उस टाइम ये मेडिसिन आप ले सकते हो। एच एस और बी टी की बात बात करें तो ये बिफोर स्लीप आपको लेनी है। बी बी एफ की बात करें तो आपको जो है ब्रेकफास्ट से पहले खाली पेट आपको लेनी है। पी सी की बात करें तो आफ्टर मील और ए सी की बात करें तो बिफोर मील आपको जो है लेनी है। ओपीडी की बात करें तो out patient department, out patient department आपने बहुत बार देखा होगा। और आउट पेशेंट डिपार्टमेंट एक्चुअल में होता क्या है कि वैसे वैसे पेशेंट या फिर आप उनको कोई कॉमन प्रॉब्लम्स होती है जिनमें उनको एडमिट नहीं करना होता, वो आते हैं डॉक्टर्स से मिलते हैं और वो चले जाते हैं, वो तो उनको हम लोग आउट पेशेंट बोलते हैं। और आईपीडी मीन इन पेशेंट होते हैं, मीन्स कि वैसे पेशेंट जो होते हैं जिनको कुछ कॉमन प्रॉब्लम होती है या फिर डिजीज या डिसऑर्डर होती है तो उनको जो है हॉस्पिटल में एडमिट किया जाता है, उनको इन पेशेंट डिपार्टमेंट या फिर इन पेशेंट्स बोला जाता है। सीओ की बात करें तो कंप्लेंट्स ऑफ कंप्लेंट्स ऑफ में इसमें होता है कि जो प्रॉब्लम्स होती है आपको वो डॉक्टर वहाँ पे मेंशन करते हैं, Prescription पे मेंशन करते हैं। और O E on examination means कि डॉक्टर जो उस पे उस चीज़ पे रिएक्ट उस चीज़ पे सॉल्यूशन करते हैं, जैसे आप आपकी पल्स रेट आपको जांच करते हैं या फिर बीपी या फिर और जो डॉक्टर जांच करते हैं आपके डिजीज या डिसऑर्डर को, तो उसको जो है ऑन एग्जामिनेशन ओई के रूप में वहाँ पे दर्शाते हैं। इसके अलावा आरएक्स की बात करूँ तो आरएक्स जो होता है वो Prescription होता है। और टी एक्स की बात करें तो ट्रीटमेंट जो है टी एक्स का सिंबल दिया जाता है। डी एक्स में डायग्नोस्टिक जो है डायग्नोस्टिक का डी एक्स में सिंबल दिया जाता है। एच एक्स की बात करें तो हिस्ट्री जो आपकी पहले पहले की जो है आपकी हिस्ट्री रही होगी डिजीज या डिसऑर्डर को लेकर के, तो एच एक्स सिंबल से उसको जो है मेंशन किया जाता है। एस एक्स जो है वो आपकी सिम्टम, आपकी डिजीज या डिसऑर्डर के सिम्टम क्या है उसको जो है मेंशन करता है। सी की बात करें तो आप देखे होंगे कि सी और स्लैब और ओ लिखा रहता है, मीन्स कि आपको जैसे मानिए कि आपको आ, आपको फीवर है तो फीवर के साथ आपको जो है डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम है या फिर आपको जो है आपको वोमिटिंग की प्रॉब्लम है, तो सी और ऑब्लिक वो करके उसको जो है मेंशन किया जाता है। इसके अलावा एस ऑब्लिक एस जो है आपको साइन और सिम्टम, आपके क्या क्या साइन है और क्या क्या सिम्टम जो है उसको जो है इसके मेंशन किया जाता है। State S T A T लिखा रहता है, इसका मतलब इमीडिएट मीन्स कि अभी अभी इमीडिएट जो है जो भी लिखा रहेगा मीन्स कि अभी इमीडिएट आप उस उसको आप दिखाओ या फिर इमीडिएट दवा लो, उस इसका मतलब जो होता है कि इमीडिएट। बी एस का मतलब होता है वाइटल साइन जो है, वी सी ए पी का मतलब होता है कैप्सूल, टी ए बी का मतलब होता है टैबलेट, एस वाई पी सिरप इसको बोला जाता है, आई एन जे मीन्स होता है इंजेक्शन और आई we means होता है इंट्रावेनस। इंट्रावेनस अब मतलब कि वो वेन में जो है इंजेक्शन दी जाएगी इंट्रावेनस वेन के थ्रू, और I am का मतलब होता है इंट्रामस्कुलर। सो कैसे लगे वीडियो कमेंट में जरूर बताएं।